नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार और एक बार फिर से बिहार बोर्ड नया इतिहास रचने जा रहा है। कोरोना काल के हर साल सबसे पहले न सिर्फ परीक्षा आयोजित करने वाला बोर्ड बन गया है बिहार बोर्ड, बल्कि अब जो नतीजे हैं, जो रिजल्ट है वो भी सबसे पहले आने वाला है। और बिहार के इंटर के रिजल्ट जो हैं वो जारी किए जाने हैं 16 मार्च को दोपहर के तीन बजे। इसकी जानकारी जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा दी गई है। बताया जा रहा है कि इस कार्यक्रम में बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी भी मौजूद रहेंगे। बड़ी बात यह है कि बिहार बोर्ड ने न सिर्फ वक्त रहते जो है परीक्षाओं का एक तरीके से कहें कि जो पूरी परीक्षा है उसको कराया और इसके साथ साथ वक्त पर तमाम कॉपियों की का मूल्यांकन किया गया। उसके बाद जो है अब परीक्षा के परिणाम जो है घोषित होने वाले हैं। तो बड़ी खबर है बिहार से, जहां पर बिहार बोर्ड की बारहवीं की जो परीक्षा है उसके रिजल्ट कभी भी जारी हो सकते हैं, इस तरह के कयास लगाए जा रहे थे। ऐसे में जानकारी आ गई है कि अब बिहार बोर्ड के बारहवीं के नतीजे जो हैं वो तीन बजे जो है जारी की जाएंगे बुधवार यानी कि 16 मार्च को। बता दें कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड यानी कि बिहार बोर्ड के अंतर्गत परीक्षा देने वाले छात्रों को रिजल्ट का इंतजार जो है वो अब खत्म हो गया है। Bihar board online dot com जो आधिकारिक वेबसाइट है इस पर तीन बजे दोपहर के बाद 16 मार्च को जो छात्र हैं, जो छात्राएं हैं वो अपना रिजल्ट देख सकते हैं। गौरतलब है कि बीएसईबी कक्षा बारहवीं की परीक्षा 1 फरवरी 2022 से 14 फरवरी 2022 तक आयोजित की गई थी। इसके साथ ही कक्षा दसवीं के लिए भी आंसर जो है की जारी की गई थी। बिहार बोर्ड में होने वाली परीक्षा का पर 11 मार्च तक आपत्तियां मांगी गई थीं। आपको बता दें कि बीएसईबी ने 26 फरवरी को कक्षा 12 के परिणाम के लिए मूल्यांकन प्रक्रिया शुरू की और 8 मार्च 2022 को इसे समाप्त कर लिया। मूल्यांकन राज्य में बोर्ड द्वारा आवंटित विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर किया गया था। 26 फरवरी से 8 मार्च 2022 तक लगभग 200 परीक्षार्थियों द्वारा इंटरमीडिएट के प्रतियों की जांच की गई। बिहार बोर्ड बारहवीं का result Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर ऑनलाइन जारी किया जाना है। आपको बता दें कि हालांकि सीबीएसई ने ऑफलाइन रिजल्ट जारी किया था, ऐसे में कयास ये लग रहे थे कि बिहार बोर्ड के रिजल्ट भी ऑफलाइन जारी हो सकते हैं, लेकिन जो जो नई जानकारी है उसके मुताबिक अब ये ऑनलाइन तरीके से जारी होगा। इसके साथ साथ जो छात्र छात्राएं हैं वो online B S E B dot in, Bihar board online dot com और Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर के एक तरीके से कहें कि जो रिजल्ट है उसको जांच सकते, उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। बता दें कि फरवरी में जो है ये परीक्षाएं हुई थी, जिसमें अलग अलग पालियों में जो है इन परीक्षाओं को किया गया और इसमें करीब करीब जो है बता दें कि बिहार बोर्ड परीक्षा समिति patna की ओर से इंटरमीडिएट परीक्षा के परिणाम जो हैं वो घोषित करने की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। इसके साथ साथ बिहार बोर्ड की जो मैट्रिक की परीक्षा है उसके भी परिणाम होली के बाद अगले सप्ताह में जारी करने की संभावना व्यक्त की गई है। बिहार बोर्ड के परिणाम BSEB या बिहार बोर्ड की ऑनलाइन ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है वो देखे जा सकते हैं। बता दें कि बिहार बोर्ड की बारहवीं में साइंस और कॉमर्स स्ट्रीम की परीक्षाएं एक फरवरी से चौदह फरवरी दो हज़ार बाईस तक आयोजित की गई, जिसमें बिहार बोर्ड की परीक्षा में इस साल करीब तेरह लाख पचास हजार अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया था। वहीं कक्षा दस की परीक्षा सत्रह फरवरी से चौबीस फरवरी तक आयोजित की गई थी। तो बिहार बोर्ड के, आ, के जो इंटर के जो छात्र छात्राएं हैं उनके लिए बड़ी खबर है। बड़ी खबर ये कि तीन बजे जो है आ, इंटर के रिजल्ट जो है वो जारी किए जाएंगे। और ख़ास बात ये कि इस कार्यक्रम के दौरान बिहार के शिक्षा मंत्री, बिहार बोर्ड के अध्यक्ष के साथ साथ जो आ, आ, सचिव हैं वो भी मौजूद रहेंगे। और ऐसे में जब रिजल्ट जारी होगा तो बिहार बोर्ड देश का पहला बोर्ड बन जाएगा जो कि सबसे पहले रिजल्ट जारी करने वाला बोर्ड जो है तीसरे साल हो जाएगा, जिसने वक्त रहते न सिर्फ परीक्षाएं आयोजित की बल्कि उनका रिजल्ट भी वक्त वक्त रहते जो है वो जारी कर रही है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।